मैं हूं एम एम आलम, बाइलिंगुअल स्टडी में आपका स्वागत है। आज आपके लिए मैं लेकर आया हूं ट्वेल्थ के इंग्लिश का जो पोएट्री सेक्शन है, उस सेक्शन का एक कविता, एक poem Now the Leaves Are Falling Fast, जिसके लिखने वाले हैं डब्ल्यू एच ऑडेन। तो इस कविता का मैं Word to word ट्रांसलेट करूंगा हिंदी में, जिसके माध्यम से आप एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले सभी सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए। तो पहला लाइन है विस्टन ह्यूज ऑडेन। जो डब्ल्यू एच का फुल फॉर्म है वो क्या है, विस्टन और Hughes Auden was born in 1907 and died in 1973। 1907 में पैदा हुए और 1973 में मरे। पैदा ब्रिटेन में हुए और मरे अमेरिका में। आगे कहता है लाइन में, who won the Pulitzer Prize in 1948 for his collection The Age of Anxiety. उसने कब जीता? 1948 ईस्वी में पुलित्जर प्राइज जीता। किसके लिए? उसका जो कलेक्शन है द एज ऑफ एंजाइटी, इसके लिए। तो एग्जाम में पूछ सकता है कि डब्ल्यू एच ऑडेन को पुलित्जर प्राइज कब मिला, तो 1948 में। और किस किताब के लिए मिला, किस कलेक्शन के लिए मिला, तो द एज ऑफ एंजाइटी। कब पैदा हुए? 1907 में। कब मरे? 1973 में। तो इस तरह से ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। उसके बाद आगे कह रहा है was a versatile and intellectually vigorous poet. कैसे पोएट थे? वर्सटाइल, रचनात्मक, इंटेलेक्चुअली बौद्धिक एंड विगोरस पोएट। तो कहा जा रहा है यहाँ पर विगोरस का माने होता सशक्त, प्रबल। तो किस तरह के कवि थे? बौद्धिक, रचनात्मक और सशक्त कवि थे। Verse dramatist, critic, translator and editor. इसके साथ साथ वो क्या थे? वर्स माने होता कविता, ड्रामाटिस्ट माने होता है नाटककार। तो ड्रामाटिस्ट दो तरह के होते हैं, एक है तो स्टोरी ड्रामाटिस्ट, जिसमें स्टोरी कहानी के माध्यम से ड्रामा बताया जाता है, किसी में कविता के माध्यम। तो ये कैसे थे? वर्स ड्रामाटिस्ट थे, क्रिटिक थे मतलब आलोचक थे, ट्रांसलेटर मतलब अनुवादक थे, एंड एडिटर और संपादक थे। मतलब इतना सारा काम इनके द्वारा किया जाता था। तो ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि इनमें से कौन एडिटर थे या कौन ट्रांसलेटर भी थे, कौन क्रिटिक भी थे या, या वर्स ड्रामाटिस्ट थे। तो इस तरह से पूछा जा सकता है। आगे कह रहा है poetry to him, poetry to him was a serious game which should deepen people's self awareness, but it should in no case directly affect men's political और रिलीजियस चॉइसेस। कविता तो जो था उनके लिए वो सीरियस गेम था, एकदम गंभीर मुद्दा था, गंभीर खेल था, गंभीर। Which should deepen people's self awareness, जो का कहाँ से होना चाहिए, जो लोगों का जो है व्यक्तिगत जो जागरूकता है, सजगता है, उसकी गहराई से।
उसकी गहराई से होना चाहिए, ये इनका मानना था। आगे कहते हैं कि बट लेकिन it should no in no case, लेकिन यह किसी भी कीमत पर या किसी भी कीमत पर directly affect man's political और रिलीजियस चॉइसेस, या किसी भी कीमत पर यह सीधे तौर पर आदमी के राजनीतिक या धार्मिक चॉइसेस पे, पसंद पे से प्रभावित नहीं होना चाहिए, सीधे तौर पर प्रभावित नहीं होना चाहिए। His early poems exhibit, उसकी जो शुरुआती जो कविताएं हैं, पोएम्स हैं, एग्जिबिट प्रदर्शन करता है, बतलाता है his interest in political affairs and ideas, but his later poems are overtly Christian and more personal in tone. करा उसका जो शुरुआती पोएम है वो क्या करता है, एग्जिबिट करता है, बताता है, प्रदर्शन करता है। एग्जिबिट का माने लिख लीजिएगा कि क्या करता है, बतलाता है। His interest in political affair and ideas, कि उसकी रुचि को जो राजनीतिक घटनाओं में और राजनीतिक विचारों में की थी, उनके मतलब कि उनके जो शुरुआती जो कविता लिखी गई है उसमें उनके उसका जो इंटरेस्ट था, रुचि था, वो किसमें था, पॉलिटिकल अफेयर्स में, राजनीतिक घटनाओं में एंड राजनीतिक विचारों में। But his later poems are overtly Christian and more personal in tone. Overtly का माने होता है पारदर्शी रूप से। कह रहा है कि उसका जो लेटर पोएम्स है, बाद का जो कविता है वो क्या है, वो तो क्रिश्चियन है या मोर पर्सनल इन टोन, अपने शब्दों में आवाज़ों में क्या है, वो मोर पर्सनल है, या अधिक व्यक्तिगत है। वैसा नहीं है, किसा नहीं है, पॉलिटिकल अफेयर से तो नहीं है, पॉलिटिकल आइडियाज से नहीं है बात का जो उसका कविता। एज ए टेक्नीशियन, आगे कह रहा है as a technician Auden explored a variety of stanza form and meters. कह रहा है कि एक टेक्नीशियन के रूप में ऑडेन ने एक्सप्लोर्ड किया, क्या खोजा या आविष्कार किया, क्या, अ वैरायटी ऑफ स्टंजा, मतलब स्टंजा की विविधता, फॉर्म्स एंड मीटर्स, जो स्टंजा का फॉर्म है उसमें विविधता, वैरायटी लाया गया और उनका जो अलंकार, मीटर्स माने क्या होता है अलंकार, और जाके आपका स्टंजा माने होता है छंद, इसका हिंदी जो होता है छंद। तो इनमें छंद में और अलंकार में क्या क्या वैरायटी लाया, विविधता लाया इनके फॉर्म में। He had a passion for word coining and using archaic words which makes him at times difficult to understand. करा उसके पास पैशन था, लगाव था, शौक था, इश्क था, क्या चीज़ के लिए, for, for word coining and using archaic word. पुरातन, आर्केइक का माने क्या होता है, प्राचीन या पुरातन, पुरातन वर्डों को चुनकर उसको प्रयोग करने का, इस्तेमाल करने का उसके पास क्या था, एक शौक था, एक इश्क था। Which makes him at times difficult to understand, जो उसको बना देता था क्या उस समय का सबसे डिफ़िकल्ट, समझने में सबसे मुश्किल।
किसको? उसको या उसकी कविता को समझने में मुश्किल बना देता था उस समय, क्योंकि वह बहुत ही प्राचीन वर्ड का इस्तेमाल करते थे, आर्केइक वर्ड्स का इस्तेमाल करते थे। He left England as early as 1939। मैंने कहा था कि वो पैदा कहाँ हुए? इंग्लैंड में, लेकिन उसके बाद उन्होंने इंग्लैंड को छोड़ दिया। क्या कर दिया? छोड़ दिया। ही लेफ्ट इंग्लैंड कब? 1939। तो ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है कि डब्ल्यू एच ऑडेन ने कब इंग्लैंड छोड़ा, तो कब? 1939। To settle permanently in the United State. कहाँ? यूनाइटेड स्टेट में ये परमानेंटली क्या कर गए? बस गए। ठीक है, तो कहाँ बसे वहाँ से जा करके? आपका यूनाइटेड स्टेट्स में। तो यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में जा करके ये बस गए, परमानेंट हो ली वहाँ पर बस सेटल हो गए, बस गए। Auden's work is divided into the British and American phases. इस वजह से इनके कामों को, ऑडेंस के वर्क को दो भागों में विभाजित किया गया है, एक ब्रिटिश, दूसरा अमेरिकन फेज में। एक ब्रिटिश फेज में, एक अमेरिकन फेज में। ब्रिटिश फेज को ही इंग्लिश फेज कहा जाता है। दो फेजेज में बांटा गया, कौन कौन फेजेज में? ब्रिटिश फेजेज में, अमेरिकन फेज में। तो कह रहा the notable works of the English phase, मतलब British phase are, notable work क्या है आपका ब्रिटिश फेज में या इंग्लिश फेज में, are the Orators, the Dance of Death, Look Stranger, Spain and Another Time. ये सब जो है इसका ब्रिटिश फेज में, मतलब 1939 से पहले लिखा हुआ, जब ये इंग्लैंड में थे, लेकिन बाद में ये 1939 के बाद ये जाकर के अमेरिका में भज, बस गए। तो अब दूसरा फेज, नोटेबल का माने क्या हो जाता है, आप लिख लीजिएगा प्रसिद्ध या उल्लेखनीय। कह रहा द नोटेबल वर्क्स, जो उल्लेखनीय प्रसिद्ध जिसका काम है इंग्लिश फेज का, वो क्या है? The Orators, the Dance of Death, Look Stranger, Spain and Another Time. अब इसका जो notable works of the American phase, तो अब ब्रिटिश फेज हो गया, उसके बाद ये अमेरिका में रहे, तो अब अमेरिकन फेज में देखिए इसका क्या क्या है। New Year Letter, For the Time Being, The Age of Anxiety, The Shield of Achilles या अकील्स, अकील्स पढ़ा जाएगा इसको, क्या पढ़ा जाएगा? अकील्स, अकील्स या अकील्स पढ़ा जाएगा इसको, देख लीजिए आप, ये जो पढ़ा जाएगा अकील्स या अकील्स पढ़ा जाएगा, द शील्ड ऑफ अकील्स, ये सब इसका अमेरिकन फेज में लिखा हुआ जो बुक है कविता का वो है। द कह रहा the present lyric Now the Leaves Are Falling Fast enacts the frustration inherent in human life, the aspiration that are not fulfilled and the sense of loneliness in which every individual lives and dies.
Lives and dies. करा जो इसका जो प्रेजेंट वर्तमान जो इसका लिरिक है, बोल है, जो दिया गया है Now the Leaves Are Falling Fast में, ये क्या करता है? इनएक्ट। इनएक्ट का मीनिंग क्या होता है? अभिनय करना। ये अभिनय करना यह बतलाता है the frustration inherent inherent in human life. Inherent का माने होता है जन्मजात, जो मानव जीवन में जन्मजात जो फ्रस्ट्रेशन है, जो कुंठा है, उनको प्रदर्शित करता है या उनका अभिनय करता है। ये जो आपका जो किताब में जो Now the Leaves Are Falling Fast कविता है उसके बारे में कहा जा रहा है। उसको आगे कह रहा है the aspiration that are not fulfilled and the sense of loneliness in which every individual lives and dies. कह रहा है द एस्पिरेशन जो आशावादी है, या इसको कह सकते हैं आपको एस्पिरेशन का एक हिंदी हो जाता है एस्पिरेशन, क्या है? एस्पिरेशन। तो एस्पिरेशन का महत्वाकांक्षा होता है दैट आर नॉट फुलफिल्ड, जो पूरा नहीं होता, जो किसी का भी महत्वाकांक्षा जो पूरा नहीं होता है, that and the sense of loneliness, और एकांत का जो बुद्धि है, लोनलीनेस का सेंस है, इन विच एवरी इंडिविजुअल, जिसमें हर जो व्यक्तिगत आदमी है, लिव्स एंड डाइज, क्या करता है? जीता और मरता है, वो जो पूरा नहीं होता उनसे रिलेटेड यह कविता है। तो चलिए अब कविता को देखा जाए। तो कविता का पहला स्टंजा है Now the leaves are falling fast, nurses flowers will not last, nurses to the graves are gone and the prams go rolling on. कह रहा है कि Now the leaves are falling fast, जो है पत्तियाँ जो है अब वो तेजी से तीव्र गति से झड़ रही हैं। Nurses flower will not last, और जो लती वाला फूल है, लता लता वाला, वो लास्ट नहीं होगा। Nurses to the graves are gone, लेकिन जो कब्र के ऊपर, ग्रेव माने कब्र होता है, कब्रों के ऊपर का जो फूल है या, या लत्ती है वो समाप्त हो गया। And the prams go rolling on, और जो बच्चे की गाड़ी है उसके ऊपर से चढ़ गया है। ये पहले स्टंजा में कह रहा है, मतलब कि जो लिप्स है वो तीव्र गति से गिर रही है, लेकिन जो नर्सेज फ्लावर है वो अंतिम नहीं है, मतलब लास्ट का कुछ जो है वो लत्ती वाला जो फूल है वो बचा हुआ है, वो विल नॉट लास्ट, वो अंत नहीं होगा। Nurses to the graves are gone, मतलब कुछ फूल हर दिन रहता है, यहाँ कहने का सेंस ही है। ग्रेप्स आर गॉन, और जो कब्रों के ऊपर का जो नर्स है, लत्ती है, वो क्या हो गया है, वो समाप्त हो गया। And the prams go rolling on, और उस पर जो बच्चे की गाड़ी है, ठेला गाड़ी है, वो उसके ऊपर से चला गया, मतलब उस पर चढ़ गया है, चढ़ गया है, तो जिसकी वजह से वो क्या हो गया है, समाप्त हो गया है, उसका अस्तित्व खत्म हो गया। ये कविता जो है मुख्यतः मानव जीवन से लिया है, कैसे कोई बच्चा छोटा से बड़ा होता है और बड़ा होने के बाद क्या होता है, बूढ़ा हो जाता है, बूढ़ा होने के बाद फिर वो मर जाता है, उसी से रिलेटेड है। आगे देखते हैं, whispering neighbours left and right pluck us from the real delight and the active hands must freeze lonely on the separate knees. कह रहा है विस्परिंग नेबर्स है, जो मौत का दूत है, मौत का फरिश्ता है, लेफ्ट एंड राइट दाएं बाएं है, pluck us from the real delight, जो हमको क्या करता है कि हमारे जो, जो वास्तविक जो आनंद है उससे हम लोगों को खींचता है, तोड़ता है, अलग करता है। एंड क्योंकि मौत के बारे में लोग जान करके खुशियाँ भूल जाते हैं, इसलिए कहता है कि जो विस्परिंग नेबर्स है वो हमारे दाएं बाएं हैं, जो हमारे आनंद को, जो वास्तविक आनंद है, वास्तविक खुशी है, उसको हमसे क्या करता है, छीनता है। प्लक माने तोड़ना होता है, यानी कि छीनना या तोड़ना, हटाना। And the active hand must freeze, और जो आज जो सक्रिय हाथ है वो कल अवश्य ही फ्रीज हो जाएगा। मरने के बाद इंसान का हाथ क्या हो जाता है, फ्रीज हो जाता है, जम जाता है, मतलब अ-, अ-, अक्रिय, <coughs> सक्रिय की जगह अक्रिय हो जाता है। आगे कहता है lonely on the separate knees, और वो क्या हो जाता है, एकांत हो जाएगा कि स्पेस सेपरेट, अलग अलग घुटनों के ऊपर वो रख दिया जाएगा, सेपरेट नीज के ऊपर, मतलब मरने के बाद लोगों का हाथ जो है उसके घुटने के ऊपर रख दिया जाता है। मतलब कि क्या है, जो हाथ आज सक्रिय है वो कल अक्रिय हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। किसके ऊपर, घुटनों के ऊपर। तो चलिए अगला स्टेंजा में देखा जाए। Dead in hundreds at the back follow wooden in our track, arms raised stiffly to reprove in false attitude of love. कह रहा है dead in hundreds at the back, हम, हम लोगों से पहले है ना सैकड़ों की संख्या में लोग मरे हैं, हजारों की, करोड़ों की, लाखों की संख्या में लोग मरे हुए हैं। Dead in hundreds at the back follow wooden in our track, जो हमारा जो ट्रैक है, रास्ता है, जो जंगली रास्ता है, उसको फॉलो किया है, उसका पीछा किया। आर्म्स रेज, हाथें उठते हैं, बाहें उठते हैं, स्टीफली उठे, टू रिप्रूव, अपने आप को पुनः स्थापित करने के लिए, पुनः साबित करने के लिए, धीरे से, स्टीफली मतलब हो जाता है आपका कठिनाई से, परेशानी से, किससे, कठिनाई से, परेशानी से। आगे है in false attitude of love, attitude माने क्या होता है, स्वभाव, एटीट्यूड माने स्वभाव, किसके, इन फॉल्स जो है आपका असली नहीं, नकली जो स्वभाव है, प्यार के स्वभाव में वो क्या करता है कि धीरे से, कठिनाई से, मुश्किल से हा-, हाथें उठते हैं। मतलब कहा जाता है कि इंसान को जो कंधा देने वाला होता है, मृत्यु के बाद जिस तरह से लोग कंधा देते हैं, अगर जीवन में दें तो लोगों को किसी तरह की कोई परेशानी ही नहीं होगी, मतलब मरने के बाद लोग कंधा देना पसंद करते हैं। अब उसी तरह जीवन में देना पसंद करें तो कोई परेशानी नहीं। वही कह रहा है कि आर्म्स रेज स्टिफली, कठिनाइयों से हाथ उठते हैं, टू रिप्रूव, पुनः स्थापित करने के लिए, साबित करने के लिए, in false attitude of love, जो प्यार का जो है फॉल्स एटीट्यूड है, स्वभाव है।
अगले स्टेंजा में कहता है starving through the leafless wood trolls run scolding for their food and the nightingale is dumb and the angel will not come. कह रहा है स्टार्विंग, स्टार्विंग माने क्या होता है? अकाल। स्टार्विंग माने अकाल। Starving through the leafless wood, जो पतझड़ पत्तीहीन जो जंगलें हैं, लकड़ियां हैं, वृक्ष हैं, उनके द्वारा क्या होता है कि अकाल आता है। Trolls run scolding for their food, और जो एक ट्रोल्स माने होता है बदसूरत रचना, जिसका खूबसूरत नहीं हो, बदसूरत रचना, रन्स दौड़ता है, स्कोल्डिंग लुढ़कता है, फॉर their food अपने भोजन के लिए, and the nightingale is dumb, और जो नाइटिंगल है, बुलबुल है, जो वो बोलते बोलते अपने भोजन के लिए डम्ब हो जाता है, गूंगा हो जाता है। And the angel will not come, और कोई भी जो है एंगल दृष्टिकोण बाहर नहीं आ, नहीं आएगा। ये कहने का तात्पर्य है कवि का कोई भी एंगल जो है, कोई भी दृष्टिकोण, कोई विचार बाहर नहीं आता है। अंतिम स्टेंजा में कहता है cold impossible ahead list the mountains lovely head whose white waterfall could bless travellers in their last distress. अंतिम में क्या कहता है कि कोल्ड ठंड, इम्पॉसिबल, पॉसिबल माने संभव, इम्पॉसिबल असंभव, अहेड आगे है, लिस्ट तो लिस्ट माने झुकना, यहाँ पर list the mountains lovely head, जो माउंटेन के लवली हेड को, प्यारे सिर को, मस्तिष्क मस्तिष्क को क्या है कि क्या है झुकाए हुआ है, लिस्ट माने यहाँ झुकाना, झुकाए हुआ है, हुज वाइट वाटरफॉल, जिसका जो है जो उजला वाटरफॉल है, झरना है, could bless traveller, क्या करता है, आशीर्वाद देता है यात्री को, इन their last distress, उनके अंतिम दुख में या अंतिम कठिनाई में, अंतिम यात्रा में या अंतिम मौत में क्या करता है, उसको आशीर्वाद देता है। तो could cold impossible ahead list the mountains lovely head whose white waterfall could bless travellers in their last distress. ठंड असंभव आगे है, list the mountains lovely head, जो क्या है कि जो माउंटेन्स के लवली प्यारे हेड को झुकाए हुआ है, हुज वाइट वाटरफॉल, जिसका वाइट वाटरफॉल जो है, could bless आशीर्वाद देगा, travellers in their last distress, यात्री को अपनी अंतिम यात्रा में, अंतिम दुख में, अंतिम कठिनाई में। तो यहीं पर कविता समाप्त होता है। तो इस पोएम में इसे बहुत सारा ऑब्जेक्टिव्स बनेगा। अगर आपको ये वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, अच्छे से देखें। अगर चैनल में आप नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक पहुंच जाए। वीडियो को लाइक कर दें, कहीं पर कोई त्रुटि है तो कमेंट करें, और इसी तरह का आपको वीडियो और चाहिए तो उसके लिए भी कमेंट करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks.